स्वागत है सभी का Digital Tyari पे। मेरा नाम है चेतन पारिक। RS AGARWAL की इंग्लिश वाली बुक हम कर रहे थे, उसमें क्या चल रहा था, Average। कंटिन्यू करेंगे बस उसी को, पार्ट नंबर 9 शुरू कर रहे हैं। देखो तो पूरा वीडियो ध्यान से देखना, एक एक सवाल अपने हाथों से करना उसको सॉल्व। तो शुरू करते हैं। देखो क्या है पहला सवाल, कॉपी और पेन हाथ में लेके बैठो। सवाल क्या है हमारे पास, तो सवाल कह रहा है the average price of 3 items of furniture is 15,000। मतलब 3 आइटम है, फर्नीचर्स है, उनकी Average प्राइस कितनी है, तो 15,000 है। सवाल कह रहा है if their prices are in the ratio 3, 5 and 7 then the price of the cheapest item is. ये कह रहा है कि अगर उन तीनों आइटम्स की कीमत का अनुपात 3, 5 और 7 है तो फिर सबसे सस्ता वाला जो है उसकी कीमत क्या होगी। देखो बहुत ही सिंपल और बेसिक से सवाल है, और ऐसे ही बेसिक से सवाल रेलवे के अंदर या फिर जो 10+2 लेवल के एग्जाम्स होते हैं उसके अंदर आपको देखने को मिलते हैं। ठीक है, तो आई होप अब तक आपने कर भी लिया होगा। अगर नहीं कर पाए हो तो यहाँ पे समझो, देखो मैंने हिंदी में भी सवाल एक्सप्लेन कर दिया ताकि अगर कोई हिंदी मीडियम से है आप में तो उनको कोई तकलीफ ना आए। हमारे पास ये 3 अनुपात दे रखे हैं, 3 आइटम्स के अनुपात दे रखे हैं कीमत का। अगर मैं इन सबको जोड़ लूं तो कितना मिलेगा मुझे, देखो 12 और 3 15 मिल जाएगा। कितना मिल जाएगा, 15 मिल जाएगा। ये 15 क्या है, इन सब की कुल कीमत को दर्शा रहा है, टोटल प्राइस को रिप्रेजेंट कर रहा है। ठीक है, लेकिन टोटल प्राइस एक्चुअल में है कितनी तीनों की। देखो अगर तीनों का Average 15,000 है तो तीनों की टोटल प्राइस कितनी होगी, 45,000 होगी। 15,000 इंटू 3 कर लो टोटल प्राइस निकालने के लिए। इसका मतलब ये जो 15 है इसकी एक्चुअल वैल्यू कितनी है, तो इसकी एक्चुअल वैल्यू है 45,000 रुपए। 15 से 45,000 कैसा आया, 3,000 से गुणा करने पर इसका मतलब क्या हुआ, एक यूनिट की वैल्यू 3,000 है। तो सबसे सस्ते वाले की कीमत क्या होगी, आप बताओ इन सब में सबसे सस्ता कौन होगा, 3 होगा। तो 3 के अंदर देखो मैंने क्या कर दिया, 3,000 से कर दिया गुणा, तो कितना मिल जाएगा मुझे, तो ये मिल जाएगा देखो 9,000 रुपए। 9,000 रुपए मतलब ऑप्शन नंबर ए क्या हो गया हमारा करेक्ट आंसर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं देखो हमारे अगले सवाल की ओर। क्या है हमारा अगला सवाल, ट्राई करो पहले अपनी तरफ से, बिल्कुल सो के लेट के पिलंग के ऊपर बैठ के अगर वीडियो देख रहे हो तो ऐसा ना करें, पेन कॉपी लेके बैठो, अपने हाथों से करो तो ही प्रॉपर बेनिफिट आपको मिलेगा। क्या कह रहा है देखो अब ये सवाल हमें, तो ये क्वेश्चन हमें कह रहा है of the 4 members the first is twice the second, मतलब 4 मेंबर्स में पहला जो है वो दूसरे का डबल है। आगे the second is 1/3 of third, जो सेकंड वाला है वो तीसरे का 1/3 है। आगे the third is 5 times the fourth, मतलब जो थर्ड वाला है वो फोर्थ वाले का फा-, 5 गुना है, 5 टाइम्स है। आगे बोल रहा है the average of the numbers is this, मतलब इन 4 नंबर्स का Average कितना है तो वो इतना है, 24.75 है।
तो बोला है the largest number of these numbers, तो इन सब में से सबसे बड़ा नंबर कौन सा होगा ये फाइंड करना है, ठीक है। अब यहाँ पे रेशियो नहीं दे रखा है, पिछले सवाल में रेशियो दे रखा था बस, बाकी दोनों सवाल बिल्कुल सेम है। तो रेशियो नहीं दे रखा है तो हम निकालेंगे एक, दो, तीन और चार, चार नंबर है हमारे पास, ठीक है। इन चार के रेशियो को समझते हैं वन बाय वन। सबसे पहले कह रहा है first is twice the second, मतलब पहला दूसरे का डबल है। इसका मतलब यह है कि अगर ये एक है तो पहला कितना है, दो है, ऐसा ही कह रहा है, पहला दूसरे का डबल है। आगे दूसरा वन थर्ड है किसका, तीसरे का, तीसरे का वन थर्ड है कौन, दूसरा। कहने का मतलब है कि अगर ये तीन है तो ये एक है, देखो तीन का वन थर्ड कितना होता है, एक होता है, तो ये एक है। अब चूंकि ये एक है, ये भी एक है, तो ये तीन ऊपर ही लिख लूं डायरेक्ट, क्योंकि ये सेम ही चल रहा है रेशियो। तो दो, एक और तीन, ये मुझे तीन संख्याओं का अनुपात मिल गया। आगे क्या कह रहा है सवाल, आगे कह रहा है the third is five times the fourth, मतलब तीसरा नंबर चौथे का पांच गुना है। कहने का मतलब है कि अगर चौथा पांच है तो ये, सॉरी, अगर चौथा एक है तो तीसरा कितना है, पांच है, पांच गुना है। अब आगे क्या करना है, इन दोनों रेशियोज को मर्ज करना है। रेशियो को मर्ज करना हम अब खूब बार कर चुके हैं, हमने इतने सारे चैप्टर कर लिए, परसेंटेज कर लिया, प्रॉफिट लॉस कर लिया, काफी जगह हमें इसकी जरूरत पड़ी थी। तो कैसे करते हैं, तीन और पांच का एलसीएम ले लो, कितना आएगा देखो पंद्रह। तीन से पंद्रह कैसे आया, पांच गुणा करने पर, तो एक को पांच गुणा कर लो, दो को पांच गुणा कर लो। उसके बाद पांच से पंद्रह कैसे आया, तीन गुणा करने पर, तो एक को कर लिया तीन गुणा, ये हो गया देखो तीन, ठीक है। यहाँ तक ये मिल गया मुझे सभी संख्याओं का, सभी चारों संख्याओं का अनुपात। अब आगे इन सब का Average मुझे इतना दे रखा है, कितना दे रखा है, चौबीस पॉइंट पिचहत्तर रुपए दे रखा है मुझे, चौबीस पॉइंट पिचहत्तर इन सबका Average दे रखा है। अगर मैं इसको चार से गुणा कर लूं तो मुझे सबका सम मिल जाएगा। तो चौबीस इंटू चार तो नाइन्टी सिक्स हो गया, पॉइंट पिचहत्तर इंटू चार कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा, ठीक है। आप गुणा भी कर कर देख सकते हो, पॉइंट पिचहत्तर इंटू चार करना है, तीन हो जाएगा, तो तीन और जोड़ दो, कितना हो गया कुल मिलाकर नाइन्टी नाइन हो गया। कहने का मतलब है कि इन सब का जो एक्चुअल सम है वो कितना है, नाइन्टी नाइन। अगर रेशियो वाइज देखा जाए तो सम क्या है इन सब का, यहाँ पे जोड़ लेते हैं, देखो दस और पांच पंद्रह, पंद्रह और पंद्रह तीस, तीस और तीन कितने हो गए तैंतीस। तैंतीस की एक्चुअल वैल्यू सवाल कितना बता रहा है, नाइन्टी थ्री बता रहा है, मतलब एक यूनिट की वैल्यू कितनी आई, तीन आई। अगर एक यूनिट की वैल्यू तीन है तो लार्जेस्ट नंबर, लार्जेस्ट नंबर कौन है इनमें से, देखो ये है, तो फिर पंद्रह यूनिट की वैल्यू क्या होगी, तो पंद्रह इंटू तीन कर लेंगे, कितना हो जाएगा पैंतालीस। पैंतालीस है, इसका मतलब हमारा आंसर क्या होगा, नन ऑफ दीज। क्या होगा, नन ऑफ दीज। क्लियर है? आई होप अच्छी तरीके से सवाल आपको समझ में आ चुका है, बहुत ही सिंपल सवाल है। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। देखो अगला सवाल क्या कह रहा है, अगला सवाल है हमारे पास, out of three numbers the first is twice the second and is half of the third. देखो तीन नंबर है हमारे पास, सवाल कह रहा है कि पहला दूसरे का डबल है और तीसरे का आधा है, मतलब दूसरे का डबल है, इसका मतलब अगर ये एक है तो ये दो है, और यही पहला नंबर तीसरे का आधा है। अगर मैं इसको चार कर लूं तो चार का ऑटोमेटिकली आधा हो गया ये दो। ठीक है, आगे क्या कह रहा है, if the average of the three numbers is 56 then the difference between first and third numbers is. ये कह रहा है कि अगर सबका Average 56 है तो फिर पहले और तीसरे का डिफरेंस क्या होगा, ये आपको फाइंड करना है। बहुत ही सिंपल सवाल है, देखो एक ही टाइप के इतने सारे सवाल चल रहे हैं, SSC के अंदर भी आ रखा है देखो, लेकिन पहले आया करते थे। आजकल जो पेपर आ रहे हैं स्पेशली सत्रह अठारह के बाद में, तो इतने सवाल, इतने सिंपल सवाल आजकल नहीं पूछे जाते हैं। फिर भी बेसिक्स यहाँ से जरूर स्ट्रांग होते हैं, अगर ये थोड़े बहुत बेसिक्स यहाँ से स्ट्रांग होंगे तो सवाल थोड़ा टिपिकल कर भी दिया जाए तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो इसको सॉल्व करते हैं। अब देखो क्या है हमारे पास, इन सब का Average अगर छप्पन है तो सबका सम कितना होगा, छप्पन इंटू तीन कितना हो जाएगा वन सिक्सटी एट, छप्पन इंटू तीन। इसका मतलब इन सब का सम कितना होना चाहिए, वन सिक्सटी एट होना चाहिए। और ये रेशियो वाइज सम है कितना वैसे, तो ये सम है सात, कितना है सात, तो सात यूनिट की वैल्यू एक्चुअल में कितनी है, वन सिक्सटी सेवन है। कैसे आया, चौबीस से गुणा करने पर। देखो एक सौ अड़सठ के अंदर सात का भाग लगा होगा तो चौबीस आएगा, इसका मतलब आपने सात को चौबीस से गुणा किया है तभी एक सौ अड़सठ मिला है। तो चौबीस से गुणा करने पर आया तो सवाल में जो चीज पूछी उसको चौबीस से गुणा कर लो। आपको बोला है पहले और तीसरे का डिफरेंस, पहले और तीसरे का डिफरेंस कितना है, दो और चार का डिफरेंस कितना होता है, दो। तो इस दो को कर लो चौबीस से गुणा, तो कितना आ जाएगा, फोर्टी एट आ जाएगा। दो यूनिट्स की वैल्यू फोर्टी एट आ गई, इसका मतलब क्या हो गया, ऑप्शन नंबर डी हमारा आंसर हो गया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। देखो अगला सवाल क्या है हमारे पास, बिल्कुल भी टाइम ना वेस्ट करते हुए अगला सवाल हमारे पास आ चुका है। ट्राई करोगे पहले एज ऑलवेज। अब यहाँ पे देखो अपना मेथड भी चेक कर लो, इसके अलावा अपना आंसर क्या है वो भी मिला लो। क्या है देखो, of the three numbers the first is twice the second and the second is twice the third. मतलब हमारे पास तीन नंबर है, एक दो तीन। देखो बिल्कुल सेम सी लैंग्वेज, इसको आप चाहो तो ऑप्शन से भी कर सकते हो, लेकिन नहीं, अपन बेसिक से करते हैं। देखो पहला दूसरे का डबल है, मतलब अगर ये एक है तो ये दो है। इसके अलावा the second is twice the third, मतलब सेकंड वाला तीसरे का डबल है, सही है। इसका मतलब अगर ये एक है तो ये कौन है, दो है। अब क्या करना है, इनको मर्ज करना है। एक और दो का एलसीएम कितना आता है, दो आता है। एक से दो कैसा आया, दो गुणा करने पर, तो ऊपर वाला एक की लाइन में जो भी है ना उसको दो से गुणा कर लो, तो दो इंटू दो कितना, चार। फिर दो से दो कैसा आया, एक गुणा करने पर, तो इस दो वाली लाइन में जो भी है ना उसको एक से गुणा कर लो, तो एक को एक से गुणा कर लिया, एक मिला, तो चार दो और एक। ये सिंपल सा एक रेशियो है, आप चाहते तो डायरेक्ट भी निकाल सकते थे, लेकिन मैंने आपको एक मेथड बता दिया ताकि अगर ये डेटा थोड़ा सा टिपिकल भी हो तो ये मेथड एटलीस्ट क्लियर होगा।
तो अब इसको शुरू करते हैं। आगे क्या कह रहा है सवाल, ये कह रहा है the average of the reciprocals of the numbers is seven upon seventy two. मतलब जब आप इन नंबर्स का रेसिप्रोकल लेते हो और फिर उनका Average निकालते हो तो वो कितना बता रहा है, सात बट्टा सात सौ बहत्तर बता रहा है, ठीक है। अगर रेसिप्रोकल्स का Average ये है तो रेसिप्रोकल्स का सम कितना होगा, इसको तीन से गुणा कर दूं तो यहां से मुझे क्या मिलेगा, व्युत्क्रम। रेसिप्रोकल का मतलब क्या होता है, व्युत्क्रम। तो व्युत्क्रम का यानी रेसिप्रोकल का सम यानी योग कितना मिलेगा, सात को तीन से गुणा कर दूं या फिर सात बट्टा इसको तीन से काट देता हूं तो कितनी बार में कटेगा, चौबीस बार में। तो ये आ गया मेरे पास सम, ठीक है। इसको भी देख लेते हैं एक बार इन सबको। अगर इसका रेसिप्रोकल ले तो ये कितना हो गया एक बटा चार, इसका ले तो कितना हो गया एक बटा दो, इसका ले तो कितना हो गया एक, ठीक है। इन सबको जब मैंने ऐड किया तो कितना मिल रहा है, इन सबको ऐड करने पर, तो इन सबको ऐड करने पर मुझे मिल गया देखो एक सही तीन बटा चार, एक बटा चार प्लस एक बटा दो प्लस एक कितना होगा, एक सही तीन बटा चार। अगर आप इसको सिंपल फ्रैक्शन में चेंज करना चाहो तो कितना होगा सात बटा चार, कितना होगा सात बटा चार। सात बटा चार की एक्चुअल वैल्यू कितनी है तो वो है सात बटा चौबीस। यही कह रहा है ना भाई व्युत्क्रम का योग, ये तो सिर्फ रेशियो वाइज है लेकिन एक्चुअल में व्युत्क्रम का योग है कितना, सात बटा चौबीस है। तो ये कैसा आया, ये जो सात बटा चार है वो सात बटा चौबीस कैसे बना, जब आपने इसको इंटू एक बटा छह किया। देखो जब आप सात बटा चार को एक बटा छह से गुणा करोगे तभी तो सात बटा चौबीस बनेगा। नहीं पता चलता है किससे गुणा किया तो क्या करो कि भाग लगा लो आप, ठीक है, भाग लगा लो, इसके अंदर इसका भाग लगा लो तो पता चल जाएगा किससे गुणा किया, ठीक है। तो एक बटा छह मिल गया। अब सवाल में जो पूछ रहा है उसको गुणा कर लो, या फिर क्या करते हैं पहले इन सबको एक बटा छह से एक बटा छह से एक बटा छह से गुणा कर लेते ताकि तीनों संख्याएं मिल जाए। तो अगर मैंने इसको एक बटा छह से गुणा किया तो ये कितना होगा एक बटा चौबीस। अगर मैंने इसको एक बटा छह से गुणा किया तो कितना हो गया एक बटा बारह, और अगर इसको एक बटा छह से गुणा किया तो ये आ गया एक बटा छह। ये मेरे पास तीनों संख्याओं का रेसिप्रोकल है। आपको बोला है संख्याएं क्या है, तो संख्याएं वापिस इनको सीधा कर लो भाई, रेसिप्रोकल को सीधा कर लो। क्या आ गया चौबीस बारह और छह, चौबीस बारह और छह, यानी ऑप्शन नंबर सी हमारा आंसर हो गया, ठीक है। इस सवाल को दूसरा तरीका यह है कि आप ऑप्शन से कर सकते थे। आगे बढ़ते हैं हमारे पास अगले सवाल की ओर। अगला सवाल देखो क्या है। अगला सवाल हमें कह रहा है of the three numbers the average of the first and second is greater than the average of second and third by fifteen. क्या कह रहा है कि तीन नंबर में पहले दो का Average बाकी वाले दो नंबर यानी दूसरे और तीसरे का, मतलब पहले और दूसरे का Average दूसरे और तीसरे के Average से पंद्रह ज्यादा है, ठीक है। उसके बाद what is the difference between the first and the third of the three numbers, तो इन तीनों नंबर में पहले और तीसरे का डिफरेंस क्या होगा ये फाइंड करना है। शुरू करते हैं। देखो मान लिया वो तीन संख्याएं ए बी सी है, इसका मतलब ए प्लस बी का Average ज्यादा है बी प्लस सी के Average से पंद्रह, पंद्रह ज्यादा है। देखो ऐसा ही कुछ कह रहा है सवाल।
अब आगे क्या बोल रहा है, आगे आपको पूछा है what is the difference between first and third number. First and third मतलब आपको ए माइनस सी फाइंड करना है, ए माइनस सी फाइंड करना है। बस इसी को देखकर सॉल्व करना है अपन को और आंसर निकालना है। देखो करते हैं सॉल्व। पूरी समीकरण को एक बार दो से गुणा कर लेता हूँ ताकि नीचे वाले दो हट जाए। दो से ये दो कट जाएगा। देखो आप जब इसको दो से गुणा करोगे, यहाँ पे भी दो से गुणा करेंगे, दो से दो कट जाएगा, यहाँ पे दो से गुणा करेंगे तो तीस हो जाएगा वो। तो ये कितना हो जाएगा, देखो बी प्लस सी और ये कितना हो गया, ये हो गया मेरे पास तीस। ठीक है, अब हम देख सकते हैं देखो बी से बी कट गया, सी जब इधर आएगा माइनस का हो जाएगा, तो यहाँ से ए माइनस सी का मान कितना आया, तीस आया। ए माइनस सी का मान तीस आया। आपको ये बोला था difference between first and third number, तो आ गया हमारे पास नन ऑफ these thirty. Clear है? तो I hope अच्छी तरीके से सवाल आपको समझ में आ चुका है। आगे बढ़ते हैं देखो हमारे अगले सवाल की ओर। अगला सवाल आपके सामने है, पहले ट्राई करें उसके बाद यहाँ पे अपना सॉल्यूशन चेक करें। देखो क्या कह रहा है सवाल, सवाल हमें कह रहा है the average of 50 numbers is 38, मतलब 50 नंबरों का औसत कितना है, 38 है। If the numbers 45 and 55 are discarded, मतलब इनमें से दो नंबर थे, कौन कौन से थे, 45 और 55, अगर आप उनको बाहर निकाल देते हो तो then the average of the remaining numbers is, तो फिर जो नंबर पीछे बच गए उनका Average क्या होगा, ये आपको फाइंड करना है। ठीक है, समझना देखो ध्यान से, हमारे पास एक बॉक्स है उसमें 50 संख्याएं हैं टोटल मिला के, ठीक है, या फिर कुछ भी एक 50 संख्याएं हैं, उन सभी 50 संख्याओं का औसत कितना है, 38 है। उन सभी 50 संख्याओं का औसत कितना है, 38 है। ठीक है, अब इनमें से क्या किया कि 50 और 55 करके दो संख्याएं थी, 50 और 55 करके दो संख्याएं थी, वो आपने बाहर निकाल ली, वो आपने क्या कर लिया, बाहर निकाल लिया। ठीक है, तो बाहर निकालने के बाद अब पीछे संख्या कितनी बचेगी, 48। तो उन 48 संख्याओं का Average क्या होगा ये आपको ज्ञात करना है। देखो बहुत ही शॉर्ट ट्रिक बताऊंगा, ध्यान से कॉन्सेप्ट पूरा समझ लोगे तो बहुत ही आसान पड़ेगा ये आपके लिए, नहीं तो कैलकुलेटिव तरीका तो फिर है ही है हमारे पास, लेकिन आपको कम कैलकुलेशन में आंसर मिलेगा इसमें। देखो हमने क्या किया, इसमें से इसमें से दो संख्याएं बाहर निकाली, कौन सी, एक तो निकाली 45, एक निकाली 55। देखो मैंने जो दो संख्याएं निकाली बाहर 45 और 55, अगर मैं उसकी जगह दो संख्याएं निकाल रहा हूं, अगर मैं उन दोनों संख्याओं की जगह 38 और 38 नाम की दो संख्याएं बाहर निकाल देता, मान लो इसमें से मैं 38 और 38, 45 और 55 की जगह 38 38 नाम की दो संख्याएं बाहर निकाल देता, तो क्या इनके Average पर कोई प्रभाव पड़ता? नहीं पड़ता, क्योंकि ऑलरेडी इनका Average 38 चल रहा था, 38 38 के दो जने बाहर चले गए तो क्या फर्क पड़ा, कोई फर्क नहीं पड़ा, Average अभी भी 38 का 38 है। लेकिन क्या हुआ कि जो आपने बाहर निकाले वो आपने 38 से ज्यादा निकाल दिए। 38 से कितने ज्यादा, देखो एक तरफ 7 ज्यादा है, है ना, 38 से 45 कितना ज्यादा है, 7 ज्यादा है, और एक तरफ देखो सत्रह ज्यादा है, मतलब आपने कुल मिलाकर कितने, देखो ये ये आप हो गए कुल मिलाकर चौबीस, मतलब आपने चौबीस आइटम्स ज्यादा निकाल लिए। आई बात समझ में? चौबीस आइटम्स आपने ज्यादा निकाल लिए, वो ज्यादा आपने कहाँ से निकाले, वो आप कहाँ से लाए इसमें? तो भाई जो बचे हुए अड़तालीस थे उन्होंने अपनी जेब में से दिया होगा, ऐसा ही कुछ हुआ होगा, है नहीं। अगर ये दोनों अड़तीस अड़तीस होते तब तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं थी, अपना अपना लेके चले गए। Average अड़तीस का है ना, तो अपना अपना लेके चले गए, लेकिन वो ज्यादा के हैं, इसका मतलब ये पैंतालीस और ये पचपन, इन्होंने इसने सात और इसने सत्रह किसी दूसरे से लिए है, जो पीछे अड़तालीस बच गए। इसका मतलब जो पीछे अड़तालीस बच गए हैं उनकी Average में क्या होगी, कमी होगी। कितनी कमी होगी? तो इतनी कमी होगी चॉइस के अकॉर्डिंग। तो हमारे पास Average कितना है, देखो अड़तीस था, अब कम हो जाएगा, कितना कम हो जाएगा? तो मैं चॉइस ले लूंगा, पीछे जो अड़तालीस जने बच गए ना उसमें से कुल मिलाकर मैं चौबीस बाहर ले लूंगा, तो हर एक से मैं कितना लूंगा, चौबीस बटा अड़तालीस बाहर लूंगा। भाई हर एक की बात कर रहे हैं तभी तो Average निकलेगा। तो मैं क्या कर रहा हूँ, पीछे जो बच गए थे उनका Average कितना, अड़तीस, ठीक है, माइनस क्या करेंगे, चॉइस ले लूंगा कुल मिलाकर कितने जनों से, अड़तालीस जनों से। इसको सॉल्व कर दिया, कितना मिल गया देखो सैंतीस पॉइंट पांच, कितना मिल गया इसको सॉल्व करने पर, चौबीस बटा अड़तालीस एक बटा दो होता है, और अड़तीस में अड़तीस में से एक बटा दो घटाओगे तो कितना मिल गया, सैंतीस पॉइंट पांच, यानी ऑप्शन नंबर सी क्या हो गया हमारा करेक्ट आंसर। आई बात समझ में? I hope अच्छी तरीके से सवाल समझ में आ चुका है। आप में से कई जनों के लिए मेथड हो सकता है नया हो, क्योंकि आपने कन्वेंशनल तरीके ही देखे होंगे Average में ज्यादातर, लेकिन ये सबसे सिंपल मेथड है, पहली बार देख रहे हो इस वजह से टेढ़ा लग सकता है, लेकिन ध्यान से अगर समझो और इसी टाइप के पंद्रह बीस सवाल अपने हाथों से और सॉल्व कर लो तो आप खुद देखोगे कि कितना अच्छा मेथड है ये। नहीं तो कैलकुलेशन वाला मेथड तो फिर हमारे पास है ही है, मैं वो भी बता देता हूँ आपको, देखो वो भी जरूरी है। हमारे पास दूसरा मेथड क्या होता है कि पचास संख्याओं का Average कितना है, अड़तीस है, ठीक है अड़तीस है, तो इन सब का योग कितना होगा, पचास इंटू अड़तीस, ये सब की सब पचास संख्याओं का योग आ गया। कन्वेंशनल तरीका बता रहा हूँ, ठीक है। इसमें से आपने क्या कर लिया, पैंतालीस और पचपन करके दो संख्याएं थी वो बाहर निकाल दिया, तो पीछे कितनी संख्याएं बची, अड़तालीस। उन अड़तालीस संख्याओं का Average निकालना है तो इसमें भाग लगा दो अड़तालीस का, इसमें भाग लगा दो अड़तालीस का, अब इसको सॉल्व करना है। देखो अब इतनी कैलकुलेशन करेंगे इससे अच्छा वो ज्यादा सही था, ठीक है। इसको आप पूरा सॉल्व करके देख सकते हो क्या आंसर आ रहा है, सेम आंसर मिलेगा। तो जो मेथड आपको सही लगे मैं यही रिकमेंड करूंगा, पहला वाला फॉलो करो, थोड़ी और इसी टाइप के सवाल प्रैक्टिस करो, स्ट्रांग हो जाएगा मेथड। आगे बढ़ते हैं हमारे अगले सवाल की ओर। देखो अगला सवाल हमारे पास है, the mean of five numbers is eighteen, मतलब पांच संख्याओं का औसत अस्सी है। उसके बाद if one number is excluded their mean is sixteen, अगर एक नंबर आप बाहर निकाल देते हो तो औसत जो है वो सोलह हो जाता है। फाइंड दी एक्सक्लूडेड नंबर, तो जो नंबर आपने बाहर निकाला है वो कितना है। देखो इसको भी मैं ट्रिक से ही बताऊंगा, ठीक है, दोनों बता दूंगा ताकि दोनों मेथड आए। और आप में से काफी जने ऐसे भी होंगे जिनके लिए मेथड हो सकता है थोड़ा डिफिकल्ट पड़े, ऑब्वियस सी बात है, पहली बार देखते हैं सबके लिए पड़ता है, तो मैं दोनों मेथड बताऊंगा, डोंट वरी अबाउट दैट। अब क्या करते हैं देखो, इसको पांच नंबर्स का औसत अठारह है, ठीक है, पांच नंबर्स का औसत अठारह है। मेरे पास एक बॉक्स है, इसमें पांच संख्याएं पड़ी है, ठीक है, कितनी संख्याएं पड़ी है, पांच संख्याएं पड़ी है, और इन सब का Average कितना बता रहा है सवाल, इन सब का Average बता रहा है अठारह। Average अठारह का मतलब है कि बैलेंस है अठारह, भाई किसी के पास ज्यादा हो सकता है, किसी के पास कम हो सकता है, लेकिन बैलेंसिंग अगर कर दी जाए तो सबके पास अठारह अठारह है, ठीक है। सवाल कह रहा है कि इसमें से एक नंबर बाहर निकाला, इन पांच में से एक नंबर बाहर निकाल दिया, ठीक है भाई निकाल दिया, तो निकाल दिया। अब निकालने पर हुआ क्या कि जो पीछे चार नंबर बच गए, जो पीछे चार नंबर बच गए उनका Average अब सोलह ही रह गया केवल। ये कह रहा है देखो, if one number is excluded their mean is sixteen, अगर एक नंबर आप बाहर निकाल देते हो तो पीछे जो चार बचेंगे उनका Average कितना हो गया, सोलह हो गया। तो फिर जो नंबर निकाला वो कितना है, देखो अब ध्यान से समझना, अगर इन पांच नंबर्स में से जो नंबर मैं बाहर निकाल रहा हूं वो अगर अठारह होता, Average अठारह है तो मान लिया अठारह होता, तो क्या इन नंबर के Average पर कोई प्रभाव पड़ता? क्योंकि ऑलरेडी बैलेंसिंग हो रखी है, अठारह अठारह सबके पास है, आपने एक अठारह को बाहर निकाल दिया तो पीछे जो चार है उनका Average भी तो अभी भी अठारह ही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन क्या हुआ कि अठारह निकाले वो तो है ही है, इसके अलावा वो कुछ ज्यादा ही लेके गई पांचवी संख्या, जो बाहर संख्या आपने निकाली है ना वो अठारह के अलावा कुछ और संख्या अपने साथ में लेके गई, इसी वजह से जो पीछे रह गए उनका औसत कम होकर कितना हो गया, देखो सोलह हो गया, उनका औसत घट के कितना रह गया, सोलह रह गया। कितना घटा, दो घटा, देखो अठारह से कितना हो गया, सोलह, कितनों पर घटा, पीछे कितनी संख्याएं हैं, चार संख्याएं हैं, तो दो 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 सब में से घट गया, और वो किसने ले लिया, जो पांचवी संख्या आपने बाहर निकाली है, तो आठ कम हुए यहां से। भाई देखो दो एक में से निकला है, एक संख्या में से दो निकाला है, तो कुल मिलाकर चार संख्या है, तो इसका मतलब आठ संख्या है, आठ जो है टोटल वो पांचवी संख्या लेकर बाहर चली गई, तो बस आठ वापस दे दो इसको, ये आठ वापस दे दो इसको, तो अठारह और आठ कितना हो गया, छब्बीस। ये हो गया हमारा correct answer option number B. आई बात समझ में? तो देखो एक ही टाइप का एग्जाम्पल आ गए, इसको कन्वेंशनल से भी कर लें ताकि कोई प्रॉब्लम ना रहे किसी को। पांच संख्याओं का औसत अठारह है तो पांच संख्याओं का योग कितना, पांच इंटू अठारह। इसमें से एक संख्या आपने बाहर निकाल दी, मुझे नहीं पता क्या निकाला, मान लिया एक्स निकाल दिया। संख्या निकालने के बाद अब जो Average है चार संख्याओं का वो कितना है, सोलह है। बस आपको एक्स निकालना है, आपको एक्स निकालना है। इसको सॉल्व कर सकते हैं और निकाल सकते हैं। देखो यहीं पे कर लेते हैं, चार जब उस तरफ जाएगा तो कितना हो गया, सिक्सटी फोर हो जाएगा। अठारह इंटू पांच कितना हो गया, नब्बे। ये चौसठ इस तरफ आ जाएगा, माइनस एक्स उस तरफ चला जाएगा, तो नब्बे में से चौसठ जाएगा, छब्बीस आ गया एक्स का मान। ठीक है, तो जो मेथड आपको सही लगे वो आप फॉलो कर सकते हो। मैं ये रिकमेंड करूंगा पहले वाला करो, प्रैक्टिस कर लो बस उसके ऊपर, फिर आप खुद फील करोगे तगड़ा मेथड है। आगे बढ़ते हैं देखो हमारे अगले सवाल की ओर। अगला सवाल क्या कह रहा है देखो, The average of six observations is 45.5, ठीक है। आगे कह रहा है if one number one observation one new observation is added to the previous observations, अगर इन छह में एक और सातवीं नई गणना ऐड कर ली जाए तो then the new average becomes 47, तो नया Average 47 हो जाता है। पहले छह जो ऑब्जर्वेशन थे उनका Average कितना 45.5 है, एक और ऐड करने के बाद अब Average कितना हो गया 47 हो गया, तो फिर नया वाला ऑब्जर्वेशन था कितना, ये फाइंड करना है, ठीक है। तो इसको भी ट्रिक के साथ ही करेंगे। देखो सबसे पहले तो देखो कि एक बॉक्स है, इस बॉक्स में छह संख्याएं हैं, इन छह संख्याओं का औसत कितना है 45.5 है। ध्यान से समझना, देखो कन्वेंशनल तरीका अगर आप लगा रहे हो तो लगाओ, बिल्कुल ट्राई करो, आंसर निकालो, आप खुद देखो कि कैलकुलेशन में कितना फर्क आ रहा है। वहां पे इतनी बड़ी कैलकुलेशन हो गई लेकिन यहाँ पे बिल्कुल छोटी सी कैलकुलेशन में काम हो गया। छह संख्याओं का औसत इतना दे रखा है, ठीक है दे रखा है। अब क्या किया कि इसके अंदर एक सातवीं संख्या और डाल दी। अब देखो ध्यान से, जो सातवीं संख्या आपने डाली है इसके अंदर, जो सातवां ऑब्जर्वेशन आपने इसके अंदर डाला है, अगर वो 45.5 ही होता, अगर वो 45.5 ही होता तो सात संख्याओं के Average पर कोई प्रभाव पड़ता क्या? नहीं पड़ता, क्योंकि ऑलरेडी सबके पास अपने अपने 45.5 पड़े हैं, एक और 45.5 का मेरे पास आकर बैठ गया, क्या फर्क पड़ा? Average तो सबका वही चल रहा है 45.5। लेकिन हुआ क्या कि नया बंदा ऐड करते ही ऑब्जर्वेशन का जो Average है, नया बंदे का मतलब यहाँ पे ऑब्जर्वेशन की बात कर रहा हूं मैं, तो जैसे ही नई ऑब्जर्वेशन इसके अंदर डाली Average सैंतालीस हो गया, 1.5 बढ़ गया Average. कितना था पहले 45.5 था, अब सैंतालीस हो गया, कितना बढ़ गया 1.5 बढ़ गया। 1.5 क्यों बढ़ गया? क्योंकि सातवां वाला ऑब्जर्वेशन जो आया है वो अपने साथ खूब सारी और नंबर्स लेके आया है। वो जैसे अंदर आया सबने उसको कुछ कुछ और दे दिया और Average बढ़ गया, बस ऐसा हुआ और ये सैंतालीस हो गया। तो कितना बढ़ा? 1.5 बढ़ा। किसने बढ़ाया? जो बाहर वाला आया, तो इसको दे दो वापिस, 1.5 बढ़ाया इसने। कितनी संख्याओं पर बढ़ाया? सात संख्याएं हैं, सबको उसने दिया तभी तो Average बढ़ेगा, केवल एक को देने से Average कभी नहीं बढ़ता है। सातों को दिया उसने, तो सातों को दिया है तो उसको वापस कर लो सात से गुणा, अब बस सॉल्व कर लो, ठीक है। I hope अच्छी तरीके से सवाल समझ में आ चुका है आपको। अब इनको ऐड करना है, बस कुछ नहीं करना है। देखो 45.5 तो ये है ही है, और ये पंद्रह, पंद्रह इंटू सात कितना होता है 105, ठीक है। पॉइंट है तो यहाँ पे लगा लो पॉइंट। 45.5 के अंदर 10.5 जोड़ लो, कितना आएगा यहाँ पे देखो, ये छह और ये पांच, कितना आ गया छप्पन। छप्पन मतलब ऑप्शन नंबर सी क्या हो गया हमारा करेक्ट आंसर। क्लियर है? तो I hope अच्छी तरीके से ये मेथड आपको समझ में आ चुका है। अगर आपको पसंद आया तो कमेंट में लिख के जरूर बताएं कि कैसा लगा ये मेथड, ताकि इसी को कंटिन्यू रखें आगे। तो फिलहाल इस वीडियो के अंदर इतना ही रखते हैं। Thank you very much.
Please like, share, subscribe Digital Tyari.